लेटेस्ट मांगा चैप्टर को रीड करने के बाद ज्यादातर one piece फैंस को तो ये मालूम पड़ ही गया है कि नेक्स्ट आइलैंड कौन सा है, आइलैंड एगहेड, जहां पर लूफी अभी जाएगा। डॉक्टर वेगापंक के साथ क्या-क्या चीजें होंगी इस चैप्टर के बाद आने वाले चैप्टर में हमें मालूम पड़ेंगी। लेकिन ये वाले आइलैंड के बाद आखिर लूफी कौन से आइलैंड में जाएगा, ये सवाल जो है दिमाग में आता ही आता है। Because हम सबको पता है यार one piece का फाइनल सागा स्टार्ट हो चुका है जैसे ही वानो एंड हुआ था। बट सबसे बड़ी बात ये कि अब क्या लूफी one piece को जल्दी ही खोज लेगा? तो ऐसा नहीं है, लूफी इतनी जल्दी one piece को नहीं खोजेगा और इतना जल्दी फाइनल वॉर नहीं होगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? Because देखो लूफी को अभी ना बहुत सारे आइलैंड्स में जाना बाकी है। भले ही वो आइलैंड्स वाले आर्क जो होंगे वो छोटे-छोटे होंगे, हो सकता है 20 से 25 चैप्टर के अंदर ओडा निपटा दे, लेकिन अभी जो मैं कुछ आइलैंड्स के नाम बताने वाला हूं ना, वो आइलैंड बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ज्यादातर आइलैंड एक दो को छोड़ करके उन आइलैंड्स को ओडा को दिखाना ही पड़ेगा। वैसे लूफी के जर्नी में बहुत सारे आइलैंड्स ऐसे आए हैं जहां पर लूफी नहीं गया है, भले ही मेंशन किया गया है उन आइलैंड्स के बारे में, उन आइलैंड्स के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी दिया गया है, लेकिन उन आइलैंड्स में लूफी नहीं गया है। तो आओ बात करते हैं वो आइलैंड कौन-कौन से हो सकते हैं। सबसे पहला आइलैंड बीहाइव, ब्लैक बियर्ड की टेरिटरी। यार देखो हम सभी को पता है ब्लैक बियर्ड ने कुबी को जो है किडनैप कर लिया है और कहीं ना कहीं ये हो सकता है लूफी जब आइलैंड एगहेड में आया है तो उसको पता चल ही जाएगा कि कुबी किडनैप हुआ है। अब देखो वो कुबी को बचाने जाएगा कि नहीं, ये तो लूफी के ऊपर डिपेंड करता है। लूफी को पता चलता है कि नहीं, ये बात ओडा के ऊपर डिपेंड करता है। बट हम सबको पता है लूफी और ब्लैक बियर्ड ये दोनों आपस में दुश्मन हैं और ये दोनों एक दूसरे से एज ए कैरेक्टर काफी ज्यादा ऑपोजिट है। एक सूरज है तो दूसरा अंधेरा है। प्लस जब ये फ्यूचर में आपस में भिड़ेंगे तो कहां पे भिड़ेंगे, ऐसा तो दिमाग में जरूर आता है। अब देखो जहां तक हमने one piece को जितनी बार भी देखा है, ज्यादातर मामलों में यही होता है लूफी अपने एनिमी को उसके होम टेरिटरी में ही हराता है। हमने इतने सालों से one piece को रीड किया है, देखा है, हम सबको पता है। तो यहाँ पर ज्यादा हाईली चांसेस यही है कि अगर फ्यूचर में Oda Luffy versus Black Beard का फाइट दिखाएगा तो पक्का आइलैंड बीहाइव में ही दिखाएगा। आइलैंड बीहाइव वाला काम खत्म, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट आइलैंड की तरफ जो कि होने वाला है मेरे हिसाब से लॉर्ड स्टार आइलैंड। अब देखो इस आइलैंड के बारे में अगर किसी को नहीं पता तो मैं जानकारी देना चाहूंगा। लॉग पोस्ट से ये फाइनल आइलैंड है जहां पर तुम जा सकते हो। प्लस ये वही आइलैंड है जहां पर रॉजर जब गया था तब जाके उसको पता चला था, उसको एक अंदाजा से मिला था कि एक और आइलैंड भी है जो छिपा हुआ है। अब देखो ये आइलैंड में कुछ ना कुछ तो होगा, अब उसमें क्या है ये बात का बिल्कुल भी नहीं पता, लेकिन मेरे को जहां तक लगता है इसमें कुछ ना कुछ जरूर छिपा हुआ है। और मेरे हिसाब से लूफी को इस आइलैंड में भी जाना चाहिए, भले ही ये वाला जो आर्क होगा छोटा सा दिखा दे ओडा 10 से 12 चैप्टर के अंदर, लेकिन लूफी को इस आइलैंड में जाना चाहिए। वैसे हमें इस आइलैंड के बारे में बहुत ही कम जानकारी है, तो इस आइलैंड के बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, तो इस वजह से इसको मारते थोड़ा इग्नोर और नेक्स्ट आइलैंड की तरफ बढ़ते हैं। मुझे जहां तक लगता है ये वाला जो आइलैंड के बारे में हर किसी के दिमाग में आ ही रहा होगा, एल्बाफ, जायंट्स की धरती। ये जो आइलैंड है ना, यहाँ पे जायंट्स रहते हैं। प्लस इस आइलैंड में भी सन गॉड का रेफरेंस हमें देखने को मिला था। मतलब ये हो सकता है कि हमें इस आइलैंड में सन गॉड निका के बारे में और अधिक जानने को मिले। प्लस ये उन चुनिंदा आइलैंड्स में से है जहां के लोग जॉय बॉय से ज्यादा सन गॉड निका को जानते हैं। मतलब ये जिस तरह से स्काइपियंस, उन्हें हिस्ट्री के बारे में बहुत अच्छे से पता था, कुछ बुड्ढों को तो मे भी 800 साल पुराने इतिहास के बारे में भी पता हो सकता है, पर क्या एल्बाफ के लोगों को पता है? सॉरी, एल्बाफ के जायंट्स को पता है? मेरे हिसाब से एल्बाफ में जरूर मालूम पड़ेगा और मेरे हिसाब से एल्बाफ के लोगों को जरूर कुछ ना कुछ पता होगा ही होगा। प्लस एल्बाफ जाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, विदाउट एल्बाफ मेरे हिसाब से one piece इनकम्प्लीट ही रहेगा। खैर नेक्स्ट आइलैंड की बात करते हैं, जो कि हर किसी को मालूम है लूफी लास्ट में जाएगा ही, लाफ टेल। अब देखो इस आइलैंड में है one piece और इस आइलैंड का नामकरण खुद पायरेट किंग गोल्डी रॉजर ने किया था। इस आइलैंड में जाने के बाद रॉजर ने पूरे इतिहास को जान लिया था, उसे पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तक के बारे में मालूम पड़ गया था और हाँ one piece में क्या है, one piece क्या है, सब कुछ मालूम पड़ गया था। और जब रॉजर ने one piece को ढूंढा था, जब वो यहाँ पर गया था, भाई वो सिर्फ हंसा था और उसने एक बात बोली थी, काश मैं तुम्हारे एरा में पैदा हुआ होता जॉय बॉय। साथ ही साथ जब इस आइलैंड में जाएगा तो हो सकता है हमें लूफी के ट्रू ड्रीम के बारे में भी पता चले। और एक बात, जब लूफी इस आइलैंड में जाएगा ना, तुम्हें एक बात मालूम पड़ेगा, उस पुराने जॉय बॉय ने जो ट्रेजर छोड़ा है, और यहाँ पर हो सकता है उस पुराने वाले जॉय बॉय ने भी अपना ड्रीम लिखा होगा, और जो लूफी का जो ट्रू ड्रीम है वो दोनों सेम निकलेंगे। इसके काफी ज्यादा हाई चांसेस हैं। प्लस जब लूफी इस आइलैंड में जाएगा तो वो पायरेट किंग बनेगा। वो वहां से रिटर्न करते टाइम उसके ऊपर new king of the pirate का नाम जरूर आएगा, जो कि होगा मंकी डी लूफी। उसके सामने सारे पायरेट्स यार सर झुकाएंगे, I mean सभी कोई उसको पायरेट किंग मानने लगेंगे, because वही लेजेंडरी ट्रेजर one piece को खोजेगा। प्लस हो सकता है ये वो मोमेंट हो जब लूफी पायरेट किंग बनने के बाद शैंक्स को अपना हैट वापस कर दे, या फिर हो सकता है फाइनल वॉर के बाद करे। खैर चलो देखते हैं क्या होता है आगे।
अब देखो, मेरे हिसाब से तो इतने ही आइलैंड्स होंगे, लेकिन मैं एक एक्स्ट्रा ऐड करना चाहूंगा। ये आइलैंड का मुझे गारंटी नहीं है कि लूफी जाएगा कि नहीं जाएगा, because ये आइलैंड एग्जिस्ट ही नहीं करता। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ गॉड वैली की। गॉड वैली अभी के टाइम पे एग्जिस्ट नहीं करता है, तो हम कैसे बता दें कि लूफी इस आइलैंड में जाएगा। बट अगर ये आइलैंड एग्जिस्ट करता है और वर्ल्ड गवर्नमेंट ने इसको छिपाया हुआ है, तो पक्का लूफी किसी ना किसी तरीके से इसको खोजेगा और वो इस आइलैंड में जरूर जाएगा। लेकिन अगर इसका वजूद ही मिटा दिया, पूरा डिस्ट्रॉय ही कर दिया, तो लूफी कैसे जाएगा? बात समझ रहे हो ना, यही बात मैं कहना चाहता हूँ। वैसे गॉड वैली के बारे में जब पता चलेगा हमें बहुत कुछ सेलेस्टियल ड्रैगन, वर्ल्ड गवर्नमेंट, इनके बारे में भी जानने को मिलेगा। और ये सबसे अच्छे तरीके से कौन बता सकता है मालूम? मंकी डी गार्प। वैसे मैं गॉड वैली के बारे में जानना चाहूंगा, आखिर वहां पे क्या हुआ था। खैर, ये तो था मेरा मानना कि लूफी कौन-कौन से आइलैंड्स में जा सकता है। अब तुम सबका क्या मानना है, कौन-कौन से आइलैंड में लूफी जाएगा और क्या मेरे से कुछ आइलैंड्स छूट गए हैं? कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। और हाँ, मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा, तो यार कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।